तो आज की वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि students के लिए कौन सा आहार सही है जो उनका दिमाग जो है वो सतर्क बनाएगा और उन्हें बहुत ही अच्छी मात्रा में ऊर्जा देगा और स्ट्रांग बनने के लिए मदद करेगा। शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको याद दिला दूं कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हो और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उस बटन को आपको दबाना है और उसके बाजू में एक बेल आइकन भी होगा, उसे भी आप दबा दीजिए ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो जब भी आती है तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो हमारी आज की वीडियो में सबसे पहला पदार्थ जो है वो है अखरोट। तो अखरोट जो है वो ब्रेन food यानी कि दिमाग के लिए आहार जो हम कहते हैं ऐसे नाम से जाना जाता है, क्योंकि अखरोट बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है दिमाग की नसों के लिए। हमारी दिमाग की नसों को ये पोषण देता है। बहुत ही अच्छी मात्रा में इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स और विटामिन ई पाया जाता है। इन सारे पोषक तत्वों के साथ साथ आयरन है, कैल्शियम है, सेलेनियम है, जिंक है, ऐसे बाकी के पोषक तत्व भी बहुत ही अच्छी मात्रा में होते हैं अखरोट में। और हमारी याददाश्त जो होती है, मेमोरी जो होती है, उसे बढ़ाने के लिए ये बहुत ज़्यादा लाभदायक होते हैं। अखरोट की तरह बादाम भी बहुत ही अच्छे होते हैं विद्यार्थियों के लिए, क्योंकि इनमें भी बहुत ही अच्छी मात्रा में ये सारी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, यानी कि विटामिन ई है या फिर ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स है। तो बच्चों के दिमाग के लिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा आहार होता है। इसीलिए दूध में मिलाकर अखरोट या फिर बादाम का पाउडर अगर है तो वो रोज़ाना देना चाहिए बच्चों को। नहीं तो दूध जो भी रोज़ का लेते हैं उसके साथ कम से कम दो से तीन बादाम और दो से तीन अखरोट भी अगर बच्चे रोज़ लेते हैं तो उनकी याददाश्त बढ़ने के लिए मदद होगी और साथ ही साथ उनकी जो इम्यूनिटी है उससे बढ़ने के लिए भी ये मदद करेगा। दूसरा पदार्थ है बीज। तो बीज की अगर हम बात करें तो बीज के अंदर भी बहुत ही अच्छी मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स है वो पाए जाते हैं और साथ ही साथ फाइबर है या फिर बाकी के जो विटामिन्स और मिनरल्स है इनसे वो भरपूर होते हैं। तो इसीलिए दिमाग का जो हमारा कार्य होता है उसे बढ़ाने के लिए यानी कि तेज़ दिमाग पाने के लिए बीज बहुत ही ज़्यादा मदद करते हैं। बीज यानी कि अलसी के बीज है, सूरजमुखी है, कद्दू के बीज है या फिर तरबूज के जो बीज आते हैं, ये सूखे मिश्रण मिलते हैं तो वो बच्चों को देना बहुत ही ज़्यादा लाभदायक रहता है। स्नैक्स के तौर पे भी आप बीज दे सकते हो या फिर रोज़ का खाना होने के बाद कम से कम एक चम्मच या फिर आधा चम्मच भी अगर आप रोज़ाना देते हो तो उससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा।
अलसी के बीज का रोज़ाना सेवन करने से एक और फ़ायदा होता है, जो कि है हमारी त्वचा है या फिर हमारे बाल है, उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा गुणकारी है और हमारा पाचन सुधारने के लिए भी ये मदद करता है। तो इसीलिए जो स्टूडेंट्स होते हैं, बच्चे होते हैं, उन्हें इन सारी चीज़ों की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता होती है, क्योंकि स्ट्रेस के कारण फिर उनकी जो त्वचा है वो भी कभी-कभार ख़राब हो जाती है, ड्राई हो जाती है, बहुत ज़्यादा पिंपल्स आते हैं। तो इसके लिए ये सारे बीज है या फिर सूखा मेवा है, इसका समावेश अगर आप आहार में करते हो तो इन सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए ज़रूर मदद होगी। तीसरा पदार्थ है अश्वगंधा। तनाव को दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा गुणकारी जड़ी बूटी हम कहेंगे अश्वगंधा को। हमारा जो तनाव होता है यानी कि स्ट्रेस होता है, उसे कम करने के लिए ये बहुत ज़्यादा मदद करता है और हमारी स्मृति यानी कि मेमोरी पावर जिसे हम कहते हैं, उसे बढ़ाने के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। तो ख़ास करके बच्चों के, स्टूडेंट्स के आहार में इसका समावेश ज़रूर करना चाहिए। अश्वगंधा की पाउडर मिलती है आजकल, वो दूध के साथ या फिर पानी के साथ भी आप दे सकते हो बच्चों को, रोज़ाना देना है। ब्रेन के लिए यानी कि दिमाग के विकास के लिए ये बहुत ही ज़्यादा मदद करती है। अब बात करते हैं फल और सब्जियों की। तो विद्यार्थियों के आहार में रोज़ाना कम से कम एक हरी सब्जी होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। उसी के साथ साथ सलाद के तौर पे गाजर है या फिर मूली है, ऐसी चीज़ों का समावेश भी आप कर सकते हो। गाजर से जो विटामिन ए मिलता है शरीर को, वो बहुत ही अच्छा होता है आँखों के लिए हमारी। तो बच्चों का क्या होता है, जब भी एग्ज़ाम्स आते हैं या फिर बाकी के दिनों में भी बहुत ही ज़्यादा एक तो स्क्रीन के सामने रहते हैं, नहीं तो पढ़ाई करते समय भी हमेशा कंसंट्रेशन रहता है, तो आँखों पे बहुत ज़्यादा तनाव आ जाता है। इसलिए ऐसे पदार्थों का समावेश करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। फलों की अगर हम बात करें तो अलग-अलग प्रकार के जो ताज़ा मौसमी फल आते हैं वो बच्चों को लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। ख़ास तौर पे अगर हम कहें तो विटामिन सी युक्त फल जो होते हैं उनका समावेश बच्चों के आहार में होना चाहिए, ताकि हमारी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए ये बहुत ज़्यादा मदद करता है। और एक बात मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी कि बच्चे जो है वो फ्रूट्स खाने में बहुत ही ज़्यादा आलस करते हैं, घर पे अगर रखा भी होगा तो वो नहीं खाते हैं। तो ऐसे समय पे आप क्या कर सकते हो, धो के आपको, आपका डाइनिंग टेबल है या फिर आपका जो फ्रिज होता है उसके ऊपर वो रख देना है, ताकि सामने जब भी कोई चीज़ दिखती है तो फिर वो आसानी से खा लेते हैं। तो इसीलिए ऐसे तरीके से या फिर थोड़ा फ्रूट सलाद है, फ्रूट चाट है, ऐसे टेस्टी तरीके से अगर आप उसे बनाते हो तो फिर बच्चे बहुत ही पसंद से वो खा भी लेते हैं और उससे जो पोषण होता है वो भी बच्चों को अच्छी मात्रा में मिल जाएगा। और एक बात फलों की अगर हम कहें तो ये हमारे पाचन के लिए यानी कि डाइजेशन के लिए भी बहुत ही अच्छा रहता है, क्योंकि फलों से बहुत ही अच्छी मात्रा में फाइबर मिलता है शरीर को। तो इसी के कारण डाइजेशन की अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो भी फलों का समावेश आहार में होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है।
अब बात करते हैं प्रोटीन्स की। तो students के यानी कि विद्यार्थियों के आहार में प्रोटीन्स हो अच्छी मात्रा में होना भी बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। प्रोटीन्स में चिकन है, अंडे है, मछली है, मांस है, या फिर वेजिटेरियन ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो दाल है, दूध और दूध के पदार्थ है, सोया पदार्थ है, ऐसे अलग-अलग पदार्थों का समावेश ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि प्रोटीन जो है वो हमारी मसल्स को मजबूती देने के लिए मदद करता है। उसी के साथ-साथ हमारी जो रोग प्रतिकार शक्ति होती है उसे बढ़ाने के लिए भी ये मदद करते हैं। और बच्चों की ये जो उम्र होती है वो ग्रोथ की यानी कि विकास की उम्र होती है, तो इसीलिए इन सारे पोषक तत्वों की बच्चों के शरीर को आवश्यकता है, तो इन सारी चीज़ों का समावेश भी आहार में ज़रूर करना चाहिए। प्रोटीन्स की हम बात कर ही रहे हैं तो दूध भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है students के लिए, क्योंकि दूध से भी बहुत ही अच्छी मात्रा में शरीर को प्रोटीन के साथ-साथ कैल्शियम भी मिलता है, तो हड्डियों की मजबूती के लिए भी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसीलिए रोज़ सुबह है या फिर रात को है, जितना हो सके, लेकिन एटलीस्ट एक बार दिन में तो दूध का समावेश आहार में ज़रूर होना चाहिए। प्रोटीन्स के साथ साथ साबुत अनाज आहार में होना भी बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि ये हमारा जो एनर्जी ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है। कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं उसी से हमारे शरीर को बहुत ही अच्छी मात्रा में ऊर्जा मिलती है, तो इसीलिए कार्बोहाइड्रेट्स यानी कि साबुत अनाज है, इसका समावेश भी आहार में ज़रूर होना चाहिए। ये हमारे पाचन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, तो गेहूँ है, चावल है या फिर ज्वार है, बाजरी है, अलग-अलग ऐसे अनाज का समावेश भी आहार में ज़रूर करना है। एक और ज़रूरी बात मैं पेरेंट्स को बताना चाहूँगी यहाँ पे कि बच्चों के आहार के साथ-साथ यानी कि बच्चों के diet के साथ-साथ उनके मानसिक स्वास्थ्य का भी आपको ख्याल रखना है। हमेशा पढ़ाई है या फिर कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ करते रहते हैं, उसके अलावा अगर उन्हें कुछ करना है यानी कि जो भी उनकी पसंदीदा एक्टिविटी है वो करने के लिए उन्हें सपोर्ट करना है आपको, क्योंकि उनकी हेल्थ के लिए उनका जो मानसिक स्वास्थ्य है वो भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इसीलिए उनके आहार के साथ-साथ बाकी की जो चीज़ें हैं वो भी अच्छा एक एनवायरनमेंट होना उनके लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो ये था हमारा आज का वीडियो दोस्तों। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें, और अगर आपको कोई सवाल है तो वो भी कमेंट्स में आप मुझसे पूछ सकते हो। मैं अब आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।